हे गाइस, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel पे। मैं हूं Mukund Pathak और आज हम स्टार्ट कर रहे हैं Probability Distributions का सेकेंड एक्सरसाइज 8.2। और इससे पहले जैसे मैंने आपको बताया था इसका बेसिक जो कॉन्सेप्ट था CDF and PDF class, उसी तरीके से सम भी हम सॉल्व करेंगे। तो क्लास यहाँ पे क्वेश्चन गिवन है, check whether the each of the following is PDF, यानी कि यहाँ पे फर्स्ट क्वेश्चन के अंदर दो क्वेश्चन गिवन है, सब क्वेश्चन। तो फर्स्ट क्वेश्चन है क्लास की f of x, f of x class इसलिए यहाँ पे लिया हुआ है क्योंकि ये कंटिन्यूसली रैंडम वेरिएबल्स है। ये मैं आपको बेसिक कॉन्सेप्ट में बता दिया हूँ, जो बेसिक कॉन्सेप्ट है क्लास अगर आपने नहीं देखा हुआ है तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं यहाँ पे क्वेश्चन कि एफ ऑफ एक्स गिवन है तो उसकी वैल्यू एक्स और टू माइनस एक्स गिवन है। जो x की वैल्यू होगी क्लास वो क्या हो सकती है यहाँ पे zero less than equal to x less than equal to one, ठीक है। और सेकेंड कंडीशन दिया गया है class two minus x for one less than x less than equal to two. तो ऐसे दो कंडीशन यहाँ पे गिवन है और आपको बताना है कि इसका जो पीडीएफ यानी कि जो इसका आंसर आएगा वो पीडीएफ फॉर्मेट में होगा कि नहीं, यानी कि प्रोबेबिलिटी डेंसिटी फंक्शंस में। प्रोबेबिलिटी डेंसिटी फंक्शंस में लाने के लिए क्लास अपने पास कंडीशंस है यहाँ पे कि जो इसका इंटीग्रेट वैल्यूज होता है, ठीक है, एक होता है आपका डिफिनाइट, इनडिफिनाइट और नेगेटिव में, यानी कि जो इसकी वैल्यूज होगी वो लेस देन होगी यहाँ पे, राइट। एक इन्फिनाइट होगा, दूसरा नेगेटिव में इन्फिनाइट होगा, ये दोनों क्या होगा एक दूसरे से लेस होगा, यानी कि ये मोर होगा और ये लेस होगा क्लास, ठीक है। और f of x equals f of x d x equals to one, अगर ये इस फॉर्मेट में आ गया क्लास तो अपने पास आंसर आ जाएगा, यानी कि ये पूरे इंटीग्रेशन की वैल्यू कितनी आनी चाहिए वन। अगर वन आ गया तो दैट इस में ये पीडीएफ है। तो चलिए यहाँ पे first f of x given है क्लास एक्स के साथ, फिर सेकंड गिवन है टू माइनस एक्स के साथ। चलिए इसका सोल्यूशन देखते हैं, ठीक है। क्या आना चाहिए यहाँ पे आपका इस फॉर्मेट में आना चाहिए। तो दैट इज मीन्स यहाँ पे देखिए ये जो इन्फिनाइट है और माइनस में इन्फिनाइट है क्लास, तो फर्स्ट वन यहाँ पे जीरो और यहाँ पे वन है, तो ये लेस देन होनी चाहिए, यानी कि इससे लेस देन वैल्यू होनी चाहिए। तो यहाँ पे क्या आएगा जीरो और यहाँ पे क्या आएगा वन। तो क्लास यहाँ पे लिखता हूँ मैं, यहाँ पे पहले लिखता हूँ मैं बी और यहाँ पे लिखता हूँ ए एफ ऑफ एक्स, ठीक है, डी एक्स। इस फॉर्मेट में अपना क्वेश्चन का आंसर आना चाहिए। तो चलिए, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा वन और यहाँ पे आ जाएगा जीरो, ठीक है, और f of x d x, ठीक है, एफ ऑफ एक्स क्लास, अभी एफ ऑफ एक्स की वैल्यू क्या है एक्स, तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ, इसको कंटिन्यू करता हूँ वन और यहाँ पे आ जाएगा क्लास जीरो और यहाँ पे एक्स डी एक्स, ठीक है।
सेम उसी तरीके से क्लास अभी मैं एक ही पार्ट को सॉल्व कर रहा हूँ, ठीक है। आप लोग साथ में दोनों को भी सॉल्व कर सकते हो, एक में भी सॉल्व कर सकते हो या तो अलग-अलग करके भी सॉल्व कर सकते हो। तो अभी हम बेसिक सीख रहे हैं तो इसलिए मैं इसको भी अलग-अलग करके सिखा रहा हूँ, ठीक है। तो क्लास ये वैल्यू हो गई है। अब मुझे क्या करना पड़ेगा, फर्स्ट वन इसको सॉल्व करने के लिए मुझे x का इंटीग्रेट करना होगा, ठीक है। X का क्या करना होगा, इंटीग्रेट। अभी जो x का इंटीग्रेट होता है क्लास, वो आपने मैथ्स पार्ट वन में कवर किया होगा। X का जो इंटीग्रेशन का फॉर्मूला होता है वो क्या होता है class, integration x x integration d x equals to x power में n plus one upon n plus one plus c, ये फॉर्मेट होता है क्लास, क्लियर। तो क्लास अभी क्या करना है आपको, x का इंटीग्रेट वैल्यू मिल जाएगी, ठीक है, यहाँ पे वन और यहाँ पे ज़ीरो। अभी x का इंटीग्रेट करना है तो अपने को इंटीग्रेशन तो नहीं चाहिए फिर, ठीक है। इसका इंटीग्रेशन क्या होगा, ब्रैकेट में आ जाएगा एक्स स्क्वायर अपॉन टू, ठीक है, एक्स स्क्वायर अपॉन टू। यहाँ पे मैंने ये वाला फॉर्मूला यूज़ किया हुआ है, यहाँ पे वन क्लास और यहाँ पे ज़ीरो। चलिए इसको सॉल्व कर लेते हैं। अभी एक बार आपको वन रखना है और एक बार आपको ज़ीरो सब्स्टिट्यूट करनी है। जब आप सॉल्व करोगे, सब्स्टिट्यूट करोगे तो माइनस में इसका आंसर आएगा, मतलब माइनस करना पड़ेगा। तो x, x के प्लेस पे वन रखूँगा क्लास, वन स्क्वायर अपॉन टू, ठीक है, फर्स्ट वाला वन रखा मैंने, फिर माइनस, ठीक है, जब आप वैल्यू सब्स्टिट्यूट करते हैं तो इन बिटवीन क्या आएगा, माइनस, यहाँ पे जीरो स्क्वायर अपॉन टू। चलो इसको सॉल्व कर लेते हैं क्लास, वन का स्क्वायर वन अपॉन टू और यहाँ पे करेंगे क्लास तो ज़ीरो हो जाएगा, तो that is means one upon two आ जाएगा मुझे। ये फर्स्ट हो गया क्लास एक्स की वैल्यू, ठीक है। एंड नेक्स्ट थिंग क्लास आते हैं सेकेंड पार्ट पे इसके। अब सेकेंड पार्ट पे क्या बोला हुआ है कि जो एफ ऑफ एक्स की वैल्यू है वो कितनी होगी, टू माइनस। यहाँ पे लिखता हूँ मैं, देखो यहाँ पे टू और वन है क्लास, तो फर्स्ट वन क्या आएगा टू, फिर क्या आएगा वन, ठीक है। एफ ऑफ एक्स की वैल्यू क्या है अभी, टू माइनस एक्स, तो two minus x d x बराबर ये वैल्यू है। अभी मैं करूँगा इसमें इंटीग्रेट करूँगा क्लास। अभी जो इंटीग्रेट होता है क्लास उसमें अगर कोई कांस्टेंट नंबर आ जाता है, जैसे कि ए आ गया, ये कांस्टेंट नंबर है, ठीक है, तो इसका इंटीग्रेशन वैल्यू क्या होगी क्लास, ए एक्स, ठीक है, ए एक्स प्लस सी, ये इंटीग्रेशन का फॉर्मूला होता है। देन क्लास अब इसका इंटीग्रेशन कर देंगे हम लोग, ठीक है, तो टू है तो that is mean two x minus, ठीक है, टू एक्स माइनस, अभी एक्स का करेंगे क्लास तो एक्स स्क्वायर अपॉन टू, तो ये वैल्यू मुझे मिल जाएगी, और यहाँ पे टू और वन। अब वैल्यू सब्स्टिट्यूट कर देंगे क्लास, तो यहाँ पे आ जाएगा two in the bracket two, ठीक है, ये वाला वैल्यू सब्स्टिट्यूट कर रहे हैं एक्स के प्लेस पे, minus two square upon two देन क्लास फिर माइनस, फिर वन सब्स्टिट्यूट करेंगे तो टू वन माइनस फिर वन स्क्वायर अपॉन टू, ठीक है, ये एक ही कॉन्सेप्ट है। अभी टू टू ज़ा हो जाएगा फोर माइनस इधर स्क्वायर करेंगे तो क्लास टू टू ज़ा फोर डिवाइड बाय टू कर देंगे तो आंसर आएगा टू, क्लियर यहाँ तक। देन माइनस इसको सॉल्व करेंगे क्लास तो टू माइनस इसका स्क्वायर कर देंगे तो वन अपॉन टू, ये दो कॉन्सेप्ट है। इसको माइनस कर दो क्लास तो आंसर आ जाएगा टू, ठीक है। अब इसको सॉल्व करेंगे क्रॉस मल्टीप्लाई करके तो टू टू ज़ा फोर माइनस वन तो थ्री अपॉन टू। देन क्लास इसको सॉल्व कर देंगे हम लोग तो टू टू ज़ा फोर माइनस थ्री तो वन अपॉन टू, तो इसमें वैल्यू कितना आ गया क्लास वन अपॉन टू, यानी कि दोनों कंडीशन में क्या आ रहा है अपना वन अपॉन टू, ठीक है। जब हमने फर्स्ट एक्स को सॉल्व किया क्लास तो इसका आंसर आ गया था वन अपॉन टू, ठीक है। और जब हमने सेकेंड कंडीशन सॉल्व किया तो उसका भी आंसर कितना आ गया वन अपॉन टू। और हमें क्या चाहिए प्रोबेबिलिटीज डेंसिटीज फंक्शंस के अंदर कि इसकी वैल्यू वन होनी चाहिए, या तो वन से लेस देन भी होगा तो भी चलेगा, मतलब अपना क्या आना चाहिए zero less than x less than one, ठीक है। ये इसके बीच में अपना प्रोबेबिलिटी डेंसिटी फंक्शन आना चाहिए। तो दोनों कंडीशन में क्या हो रहा है कि जीरो से लेके वन के इन बिटवीन नंबर आ रहा है। तो देयरफॉर क्लास, ठीक है, therefore it is P D F, right. तो ये हो गया क्लास आपका कंप्लीट सॉल्यूशंस। किस तरीके से हम यहाँ पे पीडीएफ चेक किए वो हमने देख लिया क्लास। तो ये हो गया क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का फर्स्ट। आते हैं अभी क्वेश्चन नंबर फर्स्ट के सेकेंड पार्ट पे, वहाँ पे भी देखेंगे, चेक करेंगे कि ये आपका पीडीएफ होगा या नहीं होगा। चलिए इसको नोट डाउन कर लीजिए। कहीं पे भी कोई भी डाउट है तो डेफिनेटली कमेंट कीजिए। चैनल पे पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए स्टार्ट करते हैं हम सेकेंड पार्ट इसका। अरे क्लास स्टार्ट करते हैं फर्स्ट का सेकंड क्वेश्चन। फर्स्ट का सेकंड क्वेश्चन क्या है, f of x equals to two given है and zero less than x less than one given है। अभी आपको ये चेक करना है कि ये जो प्रोबेबिलिटीज गिवन है ये क्या पीडीएफ हो सकता है, यानी कि Probability Distribution या डेंसिटीज फंक्शंस हो सकता है या नहीं हो सकता है। तो फर्स्ट वन क्या करना है क्लास कि जो अपना फॉर्मेट है, ठीक है, फॉर्मेट क्या है कि integration infinite Less infinite f of x d x equals to one, ये होना चाहिए, ठीक है। तो अभी क्लास देख लेते हैं कि वन आएगा कि नहीं आएगा आंसर। तो दैट इज मीन्स यहाँ पे अभी देखो क्या है, ज़ीरो और वन है क्लास। तो फर्स्ट क्या करना है आपको, वन लेना है, फिर उसका इंटीग्रेशन ज़ीरो, ठीक है। एफ ऑफ एक्स के प्लेस पे क्या सब्स्टिट्यूट करेंगे, टू, क्योंकि एफ ऑफ एक्स की वैल्यू कितनी है, टू डी एक्स, ठीक है। अभी जब इसका इंटीग्रेशन करेंगे क्लास, तो क्लास टू एक्स हो जाएगा, तो टू एक्स और इसका वन ज़ीरो। तो चलिए अब इसमें वैल्यू सब्स्टिट्यूट कर देंगे हम लोग। तो फर्स्ट वन टू वन, ठीक है, एक्स के प्लेस पे आएगा वन, देन क्लास फिर माइनस, फिर टू के प्लेस, एक्स के प्लेस पे क्या आएगा ज़ीरो, तो यहाँ पे हो जाएगा क्लास टू माइनस ज़ीरो, तो दैट इज मीन्स टू, ठीक है। बट अपने को आंसर कितना चाहिए, वन, मतलब वन से लेस देन भी चलेगा, यानी कि ज़ीरो से वन तक का चलेगा, लेकिन एक से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। तो बट ये एक है ग्रेटर देन वन है। तो therefore class f of x equals to two is not P D F, right. तो ये हो गया क्लास फर्स्ट का, सेकंड का आंसर। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम question number two. Question given है class, the following is the PDF of A R V X. R V का मतलब होता है कि रैंडम वेरिएबल्स, ठीक है, फुल फॉर्म क्या होगा, रैंडम वेरिएबल्स। और एफ ऑफ एक्स गिवन है कि x upon eight for zero less than x less than four, और जीरो क्या है क्लास, अदरवाइज, मतलब जीरो हुआ तो भी चलेगा, ठीक है, इसका इतना कोई कॉन्सेप्ट नहीं है, अदरवाइज दिया हुआ ये, ठीक है। पहले ये आपको देखना है कि फर्स्ट कंडीशन सेटिस्फाई होगा या नहीं होगा। देन इसमें अभी कंडीशन दिया हुआ है क्लास, क्वेश्चन दिए हुए क्या क्या है कंडीशन की, जो प्रोबेबिलिटीज होगी क्लास वो लेस देन 1.5 होगी, लेस देन 1.5। सेकंड कंडीशन दिया गया है कि 1 is less than x less than 2, ठीक है। एंड थर्ड वन दिया गया है क्लास कि p यानी कि probabilities x is more than 2। अभी लेस देन तक 2 तक ठीक था क्लास, अगर मोर देन 2 हो गया तो कहाँ तक जाएगा, कितना नंबर जाएगा। तो क्लास यहाँ पे दिया हुआ है 0 less than x less than two, sorry four, तो 4 तक, ठीक है। लास्ट नंबर क्या है, 4। अगर 2 से ग्रेटर होगा क्लास तो कितना जाएगा, 4 तक, मतलब 2 से ग्रेटर क्या आएगा, 3 एंड 4, ठीक है, 3 एंड 4, 1 और 2, ठीक है, 1 is less than x और एक्स is less than 2, तो इसमें क्या जाएगा आपका 1 और 2, इसमें क्या जाएगा 1 एंड 2, इसमें क्या जाएगा 3 एंड 4, ठीक है। और इसमें तो आपको एग्जैक्ट वैल्यू दी गई है 1.5, बट इसमें बोला कि लेस देन, लेस देन कितना, तो लेस देन 0।
इसमें क्या जाएगा 0 और 1.5, इसमें जाएगा क्लास 1 एंड 2, इसमें जाएगा 3 एंड 4, ठीक है। तो इस हिसाब से इसमें आपका एक इंटरवल वैल्यूज आएगी, यानी कि ए एंड बी जो था क्लास वो इंटरवल वैल्यूज यहाँ पे हमें मिल जाएगा। तो चलिए वन बाय वन क्या कहते हैं इसका सोल्यूशन देख लेते हैं क्लास। तो क्लास यहाँ पे सोल्यूशंस देखते हैं हम लोग, ठीक है। सोल्यूशंस में क्या था क्लास कि फर्स्ट वन जो आपका कंडीशन है पीडीएफ का वो लिखेंगे यहाँ पे, ठीक है। That is means we have integration infinite negative infinite f of x d x equals to 1 होना चाहिए क्लास। देन अभी इसमें क्या करना है आपको, फर्स्ट जो कंडीशन है वो लेना है, यानी कि यहाँ पे लिख देता हूँ first P x is less than 1.5। तो क्लास इसमें इंटरवल क्या बनेगा, ए एंड बी की वैल्यू क्या आएगी, ए एंड बी की वैल्यू आएगी क्लास 0 कॉमा 1.5, ठीक है, 1.5। देन अब इसको सॉल्व करेंगे। अभी यहाँ पे अपना एफ ऑफ एक्स है क्लास, ठीक है, तो यहाँ पे हम लिखेंगे 1.5 और यहाँ पे आएगा 0, ठीक है। एफ ऑफ एक्स की वैल्यू कितनी है यहाँ पे, eight upon sorry x upon eight d x, इसका इंटीग्रेट करेंगे क्लास, तो 1 अपॉन एट तो कांस्टेंट है तो बाहर आ जाएगा। एक्स का इंटीग्रेट करेंगे क्लास तो इसका वैल्यू होगा x square upon two, x का इंटीग्रेट करेंगे तो, और इसमें 1.5 और इधर पे 0, ठीक है। अभी x की वैल्यू यहाँ पे सब्स्टिट्यूट कर देंगे, तो therefore class 1 upon eight, 1.5 substitute करेंगे फर्स्ट वन, तो 1.5 अपॉन 2 एंड इसका स्क्वायर क्लास, सॉरी x का स्क्वायर ओनली, तो मतलब इसका स्क्वायर। 0 का करेंगे क्लास तो आंसर 0 ही आएगा। ओके, अब इसका स्क्वायर करते हैं क्लास, x का स्क्वायर मतलब 1.5 का स्क्वायर, तो 1.5 का स्क्वायर आएगा 225 अपॉन 2, ठीक है। डेसिमल कितने नंबर के बाद आएगा, 2 नंबर के बाद, क्योंकि हम इसका स्क्वायर कर रहे हैं। देन क्लास अब इसका जो फाइनल आंसर है वो देख लेते हैं। यहाँ पे इसमें मल्टीप्लाई कर दो या तो 2 से डिवाइड कर दो क्लास, तो 1.125 अपॉन एट अपने पास आंसर आ गया है 1.125 अपॉन एट। तो ये पहले से ही पीडीएफ फॉर्मेट में है, तो अपने पास सिर्फ आंसर निकालना था हमें जो प्रोबेबिलिटीज गिवन है। देन क्लास ये तो हो गया फर्स्ट सोल्यूशन का आंसर, ठीक है। आते हैं अभी जो सेकेंड पार्ट है क्लास, सेकेंड पार्ट में क्या दिया गया है आपको कि जो p यानी कि पॉसिबिलिटीज होगी 1 is less than x less than 2 होगी, राइट। तो ये इस फॉर्मेट में होगा। तो आपको क्या करना है अभी सेम इंटीग्रेट, अभी यहाँ पे 1 एंड 2 दिया हुआ है क्लास, तो फर्स्ट वन 2 लिखोगे, बाद में 1 लिखोगे।
और इसकी जो एफ ऑफ एक्स की वैल्यू है क्लास सेम है यहाँ पे एक्स अपॉन एट, तो यहाँ पे डी एक्स, इसका इंटीग्रेट करोगे क्लास एक्स स्क्वायर, ठीक है, एक्स स्क्वायर और एट टू ज़ा सिक्सटीन, जैसे अभी हमने यहाँ पे किया क्लास, तो अपॉन में कितना होता है टू आता है, राइट, अपॉन में कितना होता है टू, तो एट टू ज़ा सिक्सटीन मैंने यहाँ पे डायरेक्टली लिख दिया। अब क्लास अपने पास वैल्यू क्या है टू और वन का वैल्यूज है, अभी टू एंड वन इसमें सब्सटीट्यूट कर देंगे क्लास। तो चलिए इसका आंसर देख लेते हैं कितना आएगा। तो यहाँ पे x की वैल्यू पे सब्सटीट्यूट करना है, तो टू, ठीक है, स्क्वायर अपॉन सिक्सटीन, फर्स्ट वाला क्लास टू सब्सटीट्यूट किया हुआ है, then minus one square upon sixteen, right. तो अब इसका स्क्वायर करेंगे, टू का स्क्वायर क्लास, तो टू का स्क्वायर हो जाएगा four upon sixteen minus one का स्क्वायर करेंगे तो वन अपॉन सिक्सटीन। चलिए इसको सॉल्व करते हैं, डिनोमीटर सेम है क्लास, तो वन टाइम लिखेंगे यहाँ पे four minus one then three आ जाएगा क्लास, ठीक है। तो ये हो गया आपका आंसर, ये किसका हो गया probabilities one less than x less than two का। Then class question number three भी देख लेते हैं इसका। तो थर्ड जो पार्ट है क्लास वो है probability x is greater than two, right. तो दैट इज मीन्स आपको यहाँ पे इंटीग्रेट करना होगा। अब जो इंटीग्रेट का इंटरवल वैल्यू है क्लास वो कितना है टू से ग्रेटर है, तो टू से ग्रेटर मतलब ऊपर आएगा, तो टू से ग्रेटर कितना होगा फोर, और यहाँ पे कितना होगा टू, और same class x upon eight d x, इसका इंटीग्रेट की करेंगे क्लास, तो यहाँ पे इंटीग्रेट करना है, तो एक्स स्क्वायर अपॉन सिक्सटीन और यहाँ पे फोर टू, वैल्यू सब्सटीट्यूट कर देंगे, तो four square upon sixteen minus two square upon sixteen, then four square that is mean class sixteen upon sixteen minus two square करेंगे क्लास तो four upon sixteen, right. Then अभी आप क्या कर सकते हो, डिनोमीटर सेम है तो वन टाइम लिख लो, sixteen minus four twelve, common number से डिवाइड कर दो क्लास तो थ्री अपॉन फोर। तो ये वैल्यू हो गई आपकी थर्ड, यानी कि प्रोबेबिलिटी जब होगी class x is greater than two. तो यहाँ पे आपका सम नंबर टू कंप्लीट हो गया है। I hope class ये दोनों क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा। कहीं पे भी कोई भी डाउट है तो डेफिनेटली आप कमेंट करें। चैनल पे पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। चलिए अब मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में नए कॉन्सेप्ट के साथ, यानी कि क्वेश्चन नंबर थर्ड।